हेलो बच्चों कैसे आप सब आई वोब यौला फाइन बच्चों हम लोग ने हमारे मैट्स में exercise 1.1 का question 3 कल कर लिया था आज हम लोग question number 4 पर जाएंगे question number 4 by 6 7 8 देखते कहा दे हम लोग कर पाते हैं तो हम लोग क्या करते हैं question number 4 से start करते हैं और जो question number 4 है आपका इसमें एक table दिया गया है उस table को मैं बना देता हूं इस question number 4 में सबसे ज़्यादा important है कि जो information दी गई है उसको interpret करने आना अगर आपको information को interpret करने आता है तो एक question आपके बाइन आपकर खेंगे interpret करने नहीं आपा रहा है तो एक question में बहुत दिक्कत दोगे आपको तो पहले मैं interpret करना सिखाता हूं इसका मतलब क्या है वही जो दिया गया है question कि क्या कहना चाहता है आपसे तो इसमें जो सबसे पहले table है table बनाता हूं table of value of f, g, f', g' is given यह आपके पास एक table है table में जो है अलग-अलग आपके पास columns बने रहे है columns बना देता हूं सबसे पहले क्या है x का column उसके बाद क्या है f of x का column है उसके बाद क्या है g of x का column है उसके बाद f' of g, f' of x का column है और उसके बाद g' of x का column है तो यह आपके पास column दिया गया है समझ में आ रहा है clear हो गया यहाँ पर जो है अलग-अलग values दे गए है 2, 4 और यहाँ पर क्या है 6, x के वालग 2 है, 4 है, 4 f of x क्या है 1 है, 3 है, 5 है यह 6, 4, 2 minus 3, 5 minus 4, 4 minus 6 और 7 यहाँ पर मैंने आप से कहा कि आपको सबसे पहले क्या करना है information को interpret करना है, कि information क्या कहना से आ रही है आपसे, यहाँ पर समझो जरा कि table क्या कहना से आ रहा है आपसे तो इसको समझो, यहाँ पर x का वालग 2 है, तो जहाँ पर भी मैं अगर x पूट करूँगा यहाँ पर देखो तब जगा x है, x है यहाँ पर भी x है, x है, तो मुझे क्या मिल जाएगा अगर मैं x पूट करूँगा, तो f of 2 मिल जाएगा यह function f का वालू 2 पर कितना है यहाँ तो पूट करूँगा तो function g का वालू 2 पर कितना है function f के derivative का वालू 2 पर कितना है g के derivative का वालू 2 पर कितना है ऐसे है तो अगर अगर हम लोग बोलेंगे x equals to 2 x equals to 2 put कर रहा हूं ये वाली रो ले रहा हूं तो f of 2 क्या हो जाएगा x की जगापर 2 put कर रहा हूं f of 2 क्या हो जाएगा f of 2 का value क्या है 1 जे है समझा रहा है ठीक है na g of 2 जब x की जगापर 2 put किया दो मैं g of x का value क्या है यही क्या g of 2 का value कितना है इच्छे f dash of 2 का value कितना है minus 3 और g dash of 2 का value क्या है 4 उस समझा रहा है क्या बोलनों में क्लिए तो यही चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि इससको interpret करेंगे पहनी चीज़ दूसरी चीज़ क्या है इसस समझा आगे करेंगे इसी तरीके सब बताओ अगर आपके पास ऐसा है, f of x कोई function है, इसका अगर आप derivative लेंगे, तो क्या होगा? अगर ऐसा कोई function आजाए, f of g of x, यहीं function of function, x की जगापर कोई बैथा है, तो form क्या है? f of x, अंदर कौन बैथा है? g of x, तो form क्या है f of x? f of x का derivative क्या होगा? f dash of x, f dash of g dash of x. into derivative of क्या हैगा, into derivative of x की जगापर कौन बैथा है? g of x, समझ में आगया, तो यह जाएगा, f dash, g of x, यह अपनी जगापर, into derivative of g of x क्या होगा? g dash of x, तो समझ आगया, clear है? तो इस तरीके साब तो यह याद रगी, यह आपको समझ जाना है, ऐसे इस का हम लोग क्या करेंगे, derivative निकालेंगे, clear होगा, समझ में आगया, चलोगे, तो अगर यह आपको समझ में आगया, तो आपको कोई दुनिया की ताकत नहीं है, जो आप 4 और 6, है न, और इसके बाद क्या है, यह आपका क्या है, f of x, यह आपका क्या है, g of x, यह आपका क्या है, f dash of x, यह आपका क्या है, g dash of x, चलोगे, चारो बना दिया हमें, चलोगे, 1, 3, 5, यह आपका क्या है, 6, 4, 2, minus 3, 5, minus 4, और 4, minus 6, और 7, यह अपने पास है, पहला सव क्या है question number four first question नजर आ रहा है आपको यस नजर तो आ रहा है ठीक है ऊपर वाला आपको समझ में आ गया होगा क्या है R'2 यह आपको बोला है कि R of X का आपके पास, र of X जो आपके पास है, वो है F of G of X ठीक है झाए अब आपको R डash of 2 निकालना है सब्समा कर यहां पर X का वालू कितना है? X का वालू तो 2 है यह तो पक्का है सब्सक्षाद के R' डैश ओफ X मतलब R का डिरेटर चाहिए आपके मास यह है तो इसका डिरेटर निकालना पड़ेगा तो कैसे डिरेटर निकालना पड़ेगा बुले लिषे दली बताओ कैसे डिरेटर क्या है तुमारे पास R' सिपोस्टू क्या है F of g of x ही यह रॉहारे पास है इसका derivative differentiating with respect to x करो R dash of x क्या होगा क्या है एस का derivative क्या F of x का form है इसका derivative क्या होगा F dash of G of x इन्टु derivative किसा रहना पड़ेगा इन्टु derivative क्या होगा G of x समगा रहे है Angg of x का derivative क्या होते हि được अल्री बुलो तो आगाते है g of x के derivative, g of x के derivative वोता है g dash of x, जैसे r of x का r dash of x, तो g of x के derivative क्या होगा, g dash of x, सब्सक्राइब अब क्या है, ये तो हमने हिका लिया r dash of x, और r dash of 2 निकाल ला है, यानि x की जगा पर क्या रखना है, 2 रखना है, तो therefore क्या हो जागा, therefore now, now दिदेते हैं, x is equal to 2, ठ आपर भी x है, सब्सक्राइब आपर क्या पूट करोगे, 2 पूट सब्सक्राइब, f dash of क्या है, g of 2, into g dash of 2, समझे आ रहे clear है, अब आगी कहानी क्या है, आगी कहानी है, r dash of 2 निको निकालना है, g dash of, g of 2 क्या है बताओ जिल्दी से, g of 2 बताया था मैंने, जल्दी बताओ, g of 2 क्या है, but, g of 2, यानी x की जगा पर जब 2 पूट करेंगी, तो g का वालुक है 6, समझ आ गया, इसलिए इंटर्प्रेटर में पहले सखाया, फिर बताओ, g of 2 होगे, g dash of 2, g dash of 2 क्या है, g dash of 2, यह g dash of, x की जगा पर 2 पूट करेंगी, g dash of 2 कितना आएगा, g dash of 2 is 4 more, समझ ब g of 2, g of 2 कितना है 6, तो क्या आजाएगा, f dash of क्या आजाएगा मेरे पर 6, into, g dash of 2, g dash of 4, अब f dash of 6 कहा है, देखो देखा, x का वालुच है, यहाँ पर 6 है, f dash of 6, यानी x की जगा पर 6 है, x की जगा पर 6 है, f dash of 6, यानी x की जगा पर 6 पूट करेंगी, तो क्या आएगा, minus 4, बोलोंगा, but, f dash of 6 equals to क्या होगा, minus 4, इसलिए interpret करने है पहले जिकाया तुमको मैंने, जल्दी बोलो, f dash of 6 कितना आ रहा है, minus 4 आ रहा है, f dash of 6 कितना आ रहा है, minus 4, तो r dash of 2 equals to minus 4 into 4, will be minus 16, यह तुमारा answer है, यह तुमारा answer है, जिए ना, चुरविए यह भी हमने कर लिया, च यह तुमारा answer है, 1.1 का question number 4, समझ भी आ गया, इसके पहले interpret करना सीखो, starting का part जो मैंने बताया है, उसको 2-3 बार देखोगे तो clear जागा, ठीक है, कैसे इसको sort करना है, ठीक, चौड़ो, तैसे table से आपको information निकालने आनी चाहिए, ठीक है, चौड़ो, आगे बढ़ते है, आ यह आपको क्या, if r of x is equal to, r of x क्या है, g of 3 plus f of x आपके पास, आपको find out करने बोला है, r dash of 4, समझ माँगे clear है, यह आपको निकालने बोला है, ठीक है, यहाँ पर r dash of 4 आपको कैसे निकालेंगे, उसको अभी हम लोग देखते हैं, ठीक है, चलो, देखोगे, कैसे करें, कैसे, तो r dash of 4 निकालना है, वैसे ही question है, क्या करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, इसका डिरेटर निकालना पड़ेगा, फिर x के रेगा, पर 4 पूट करना पड़ेगा, तो वह ही differentiating with respect to x, रहे ही निकालता हूं, r dash of x इको सो, अब क्या, g of x का form है, g of x का derivative क्या है, जैसे f of x का f dash of x है, तो g of x का क्या होगा, g dash of x, 3 plus f of x into, into derivative किसका निका पड़ेगा, जली बोलो, into derivative जो x की जगा कर पड़ेगा, 3 plus f of x, इस समझ भी आ रहे है, ऐसे करना है, जैका, g dash of 3 plus f of x, into, इसका derivative क्या होगा, 3 का derivative 0, प्लस आयना है, तो individual differentiate कर 3 का derivative 0, और f of x का derivative क्या होगा, f dash of x, समझ भी आ रहे है, क्लिए है, तो r dash of x क्या मिला, therefore, r dash of x क्या मिला, therefore, r dash of x इक पलस to, g dash of 3 plus f of क्या है, x into f dash of x, समझ भी आ गया, अब r dash of क्या निकालना है, 4, यानि x के लिए पर क्या पूट करना है, 4, तो r dash of सीधा लिखा हो, मैं 4, जहां पर भी x है, सब से मेले क्या पूट कर दो, 4 पूट कर दो, ठीक है, f of क्या होगा, 4, into f dash of क्या हो जाएगा, 4, समझ भी आ रहे है, उसके बाद, उसके बाद, अब क्या, अब सब values को देखो, f of 4, f of 4, यानि x के लिए पर 4, x के लिए पर 4 पूट करना हो, to f of 4 क्या है, 3, तो यहाँ पर सब value लिखो, सब f dash of 4 क्या है, जल्दी बता हो, f dash of 4, 4 लेना है, x के लिए पर 4 है, यही पर आके जाना है, f dash of 4, f dash of 4 क्या है, f dash of 4, 5 आएगा, 5 आएगा, sब therefore, क्या हो जाएगा, r- of 4 is equals to, g- of 3 plus, f of 4 क्या है, 3, into, f- of 4 क्या है, वो आपका 5 है, समझ आएंगे, 13, तो मुझे बिटाओ, यहाँ पर क्या होगा, therefore, therefore, r- of 4 is equals to, r- of 4 is equals to, g- of, g- of, एक है, 3 plus 3 कितना होगा, 6 होगा, 9 महलिक देना दे, into, क्या होगा, 5, आप, g- of 6, यहाँ एक्स करेगा, पर 6 हैं, यहाँ पर गुमना है, अप, g- of 6 हैं, यहाँ पर इसको फुटकर तो बटाओ, कितना हैगा, 7, 7 into 5 हैं, कितना हो जाएगा, 35, समझे, क्ये रहे, यहाँ आपको म तो बटाओ, नहीं आएगा, तो मुझे पूछो, ठीके न, देखो, तुमको खुद से आना चाहिए, मेरी थोड़ी प्रैक्टिस करनी है, तुमको प्रैक्टिस करनी है, तुमको एक्जाम देना है, यह तो तुमको पता दिया, 3rd, 4 ट्राओ, कुछ नहीं आएगा, तुमसे पूछना मैं करवा दोगा, ठीके है, चुरु, आजो, फिफ्ट कुर्चन किरा देता हम, फिफ्ट कुर्चन में ने को क्या दिया आओ, वैसे कुल नजर आ रहा है, क्या है, f'dash of 3, कितना दियाओ है f'dash of 3, कि दियाओ है आपको minus 1, और g'dash of 2 क्या दियाओ है, आपको 5 दिया Then kya dy by dx यह kya He x equals to 2 सब्प्वाग्या क्लीर है, इस तरिएखिए से यहां पर आपको क्या करना है, आपको dy by dx x its eqles to 2 खिनन थिक है dy by dx का मतलब क्या होता है तो इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह हुआ, कि आपको निकालना है y-2, ये आपको निकालना है पर क्म से बालू पर? x equals to 2 पर आपको यह निकालना है y dash of 2 सुज मां का आपको interpret करने उसको आना चाहिए तो आपके पास दिया क्या है यह दिया है आपके पास y is equals to क्या है? f of g of x अब y dash निकालना है differentiate करो y f of क्या हो जाएगा गोरो उसका derivative भी निकालता हूं कहां पर निकालना है y dash of यह क्या था था तुमारे पास? इसको y of x गोल दो तुम यह की बात है na x का function है dy by dx मतलब क्या? derivative of y with respect to x सुज मां कहा है यह क्या है? derivative of y with other function of x function x का है y of x लिख दिया इसको निकालना है ठीके ना, आपके क्या करना है अपने को देखो जान से अपने को क्या करना है? y dash of 2 निकालना है x लिख पर क्या पूट करना है 2 therefore क्या रहेग y dash of 2 f dash of जहां पर भी क्या है x से वहां पर क्या पूट करते हैं हम लोग जो भी वालोगा हमको निकालना हम पर ठीके ना, अब क्या? f dash of g of 2, g of 2, g of 2 किता है? 5 नहीं, g of 2 3 g of 2 किता है? 3 into g dash of 2 कितना है? वो 5 समझे अगर f dash of 3 कितना है? minus 1 into 5 will be minus 5 कितना दल्लू सवाल है ये समझे? किता असान है आपस को solve करना तो? बहुत easy कुछ नहीं समझे तो बताओ मुझे minus f dash of 3 कितना है? minus 1 और ये किता है g of 2 कितना है? g of 2 3 है f dash of 3 कितना है? minus 1 और g dash of 2 कितना है? 5 है? रावर लिके पनने g dash of 2 5 है, g of 2 3 है सही है, सब कुछ सही है गड़बट होगी है वाचिसमे फिक मुझे रिखता है उसमें कुछ रहाँ है सही है है बुक्लिफ क्या भी होगा है बुक्लिफ है फिफ्ट है न ये अच्छा हाँ, फिफ्ट है सही है, सही है माइनस 5 ही है फिफ्ट ही है चाहिए है इसके बाद next क्या है next जो है इसके बंदर उसको देखे अब क्या कहता है आप से 7th question 7th question आप से कहता है आप से लिफ्ट है आप से लिफ्ट है ये कर्व है आपके पास y is equal to sin2x-2sinx ये कर्व है आपके पास और इसका रीज आपको देखे आज है x का और आपको बोलाए कि वो सारे x-coordinate निकालो सारे x-coordinate जहांपर dy by dx का आए 0 है वो सारे x-coordinate निकालो जहांपर dy by dx का 0 है तो पहले इसको solve करना पड़ेगा dy by dx का निकालना पड़े कैसे निकालेगे dy by dx आप देखते तो सबसे पहले क्या करेंगे इसका dy by dx निकालने differentiating with respect to x dy by dx इस पॉस्ट क्या होगा sin2x का derivative क्या हो sin2x sin2x into 2 हो जाएगा पताया ना, directly बताया हमने sin2x का derivative क्या हो cos2x into 2 हो जाएगा 2 composite function derivative 2 sin2x का derivative क्या होगा cosx होगा कुछ समझाया, clear हो गया, चलो भी अपने को समझता है तो अपने पास क्या क्या है कि 2 cos2x minus 2 cosx यह अपने पास आए यहांसे क्या common आसकता है यहांसे 2 common आसकता है और dy by dx मेरे पास है 2 को common ले लिया है cos2x minus cosx ठीक है, यहांपर dy by dx समझे आगे, clear है अब इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद अभी अब आगे जाएगे आगे क्या है, इसको अब थोड़ा सा समझने की कोशिश करते है कि इसको क्या किया रहा सकता है अब मैं क्या कर रहा हूँ यहांपर जो है हम लोग क्या करेंगे इसको 0 put करेंगे 0 is equal to 2 cos2x minus cosx अब इसके आगे कहा नहीं करें क्यों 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 बोला है इसको क्या put करना x coordinates मिलेंगे अब 2 नीच जाएगा जिरो पॉंट जो जाएगा cos2x minus cosx यहांपर cos2x cosx क्लेर हो गया अब इसके बाद क्या है आगे क्या है अब इसके बाद क्या करना है इसको solve करने में आपको बहुत दिक्कत होगा क्या करो इसको इस तरीके से करो क्योंके इसमें थोड़ा सा आपको arrangement लगेगा tricky arrangement है वह आपको मैं बता जाता हूँ आप आप good word कर दो के और ना चलो तो cases solve करेंगे इस type को therefore cos2x अपने हो क्या मिला cos2x का एक formula है बच्छो 2 cos2x minus 1 और यह आपको cos2x अपनी जगा पर cos2x का formula क्या है cos2x का formula होता है 2 cos2x minus 1 है ना यह आपने पढ़ा है 11 Saturday नहीं बता है तो अब इसको याद कर लो फिला ठीक है चरूँ यहां पर मैं क्याएं पर मैं क्या क्या रहा हूं यहां तो formula लिख दिए और 2 cos² x-1 अपनी जगाँ इनको भी यहां भीचो, देंफों क्या आजाएगा बताओ 2 cos² x-1, minus 2 cos x, plus cos x, equals to क्या आजाएगा जिए, यह अपने पास आजाएगा अब देखो common क्या रहा है, इस में से और इस में से क्या करते हैं, हम लोग 2 cos x को common लिले, तो अंदर क्या बज़ जाएगा, 2 cos में से 1 cos बचा, 1 cos बचा, cos x, और minus 1 बचा, समझा रहे हैं, यह वाला minus 1, यह पूरा चला गया ना, तो क्या बचा, minus 1, 2 cos x बचा, इन दोनों को देख cos x minus 1 यह भी, cos x minus 1 यह भी इन दोनों को common लिले, तो cos x minus 1 को common लिले, मैंने, अंदर क्या बचाएगा, 2 cos x plus 1 is equal to 0, समझ में आगे, ऐसे आपका arrangement है, अब इसलिए आपका answer आ जाएगा, therefore, क्या हो जाएगा, cos x, अब देखो, 2 bracket है, 2 bracket multiplier हो, अगर answer क्या रहा, 0, इसका अंदर या cos x को solve कर लेते हैं, तो cos x equals to क्या हो जाएगा, cos to 1 हो जाएगा, x equals to cos inverse of 1 हो जाएगा, 1 का बाता है, 0 क्या हो जाएगा, x का बाता है, 0 क्या हो जाएगा, बास समझ मारी क्लिए है, 0 यह होगे, उसके बात क्या या फिर, और करके क्या लिखो, दूसरा वाला bracket 0 हो सकता है, 2 cos x plus समझ लाएगा, समझ लाएगा, क्लिए है, तो इस तरीके से यह problem आपका हल हो जाएगा, और question no 8 जो है, आप लोग खुद से try करेगे, आप लोग ट्राय करोगे, अगले lecture में आपको मैं करा दूँगा, अगर नहीं आया तो, ठीक है, don't worry, आपको खुद try करो, उनना मैं and one है, इसको दो बार आप लोग सम्मिट करेंगे कर, okay, clear है, चली, all the best, ऐसे से पढ़िए, कुछ doubt हो तो comment section में बताइए, अपने दोस्तों के शेर करिए, और बहुत है स्कोर करेंगे, thank you